तो दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Wildstone के intense Ocean के बारे में। आप में से बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट थी कि सबसे पहले मैं इसका review करूं, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है ये intense Ocean नाम। तो आज इसके बारे में पूरा डेप्थ में review करने वाले हैं, पूरा मैं आपको सच बताने वाला हूं कि क्या चीज़ है, कैसे कितनी देर तक Performance देता है, किसके सिमिलर है, कैसे इसके नोट्स है, क्या फील देता है, सारा कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। तो अगर आप जानना चाहते हैं इस Deodorant के बारे में तो ये वीडियो देखते रहिए। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Fragstalk में। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि इस चैनल पर हम fragrance related बातें करते रहते हैं, बजट वाले अच्छे अच्छे फ्रेग्रेंसेस के बारे में बातें करते रहते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक भी कर दीजिएगा। बात करें अगर इसके प्रेजेंटेशन के बारे में तो जो Wildstone की कोड सीरीज़ थी सेम उसके जैसा ही है, बॉटल पूरा का पूरा उसके जैसा है। ये जो Deodorant है ये इन्होंने No gas deodorant बनाए हैं जो आप यहाँ देख सकते हैं, और 120 ml में आते हैं। 199 रुपीज़ इसकी प्राइसिंग लिखी हुई है यहाँ पे। तो एकदम सिंपल सा प्रेजेंटेशन है। इसका कलर कॉम्बिनेशन मुझे काफ़ी अच्छा लगा, ब्लू और डार्क ब्लू की थीम में है। कैप इसका प्लास्टिक में मिलता है आपका, और इसका स्प्रेयर बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया है यार, जैसे कोड सीरीज़ का होता है वैसा ही है। अब अगर बात करें इसकी फ्रेग्रेंसेस के बारे में तो जैसे ही आप इसे अप्लाई करते हैं आपको बहुत कूल सा इफेक्ट मिलता है, बहुत फ्रेश सा इफेक्ट मिलता है। ये जो दूसरे इनकी सीरीज़ के जो दूसरे fragrance हैं जो एकदम हार्श लगते हैं वैसा ये बिल्कुल नहीं है। आपको लगाते से ही बिल्कुल कूल सा, एकदम फ्रेश सा, एकदम क्लीन क्रिस्प टाइप का ये इफेक्ट देता है। शुरुआत में आपको लेमन का एक नपातुला माप मिलेगा, उसके साथ में बर्गामो का एक बहुत बढ़िया सा नपातुला माप मिलेगा। मतलब शुरुआत जो इसकी होती है एकदम हल्के से सिट्रसीनेस के साथ में होती है, कूल टाइप का इसमें इफेक्ट डाला हुआ है जो शायद मिंट से आता है। बहुत खूबसूरत लगता है ये fragrance और ज़रूर आपको एक बहुत क्लीन फील, एक क्लीन एहसास, एक Ocean टाइप का एहसास दिलाता है ये fragrance. और दोस्तों थोड़ी ही देर के बाद में आपको रोज़मेरी का इफेक्ट इसमें मिलने लगेगा। रोज़मेरी इसको हल्का सा ग्रीन नोन्स देता है पूरे fragrance को, एक हर्बल टाइप का हल्का सा ग्रीन नोन्स देता है, बिल्कुल बहुत फ्रेश सा। और एक चीज़ और ज़्यादा इसमें परमानेंट है जिसको हम अमारा कहते हैं, जो एक्वा अमारा की फील भी इसमें देता है। मैं ये नहीं कहता कि उसका क्लोन कर रहा है, लेकिन एक्वा अमारा की फील भी आपको इसमें मिल जाती है। वो जो अमारा मैं बता रहा हूँ वो अमारा आप जो ऑरेंज का फ्लावर होता है उसकी जो लीव्स होती है, उसके जो फूल आते हैं, वो अगर आप क्रश करके स्मेल करेंगे वही हम अमारा बोलते हैं, जिसको इंग्लिश में पेटिट ग्रीन बोलते हैं।
पेटिट ग्रेन बोलते हैं, तो उसके जैसी सेम इसमें स्मेल आती है। बहुत बढ़िया सा ये आपको वो हल्का सा सिट्रसी नॉन्स देता है, वो ग्रीन टाइप की खुशबू के साथ में जो ऑरेंज के फ्लावर और ऑरेंज की पत्तियों में आपको मिलता है। बेस में आपको सपोर्ट देखने को मिलता है सीडर वुड का, इसमें वुडीनेस दिया हुआ है हल्का सा, और साथ में मस्क का कॉम्बिनेशन दिया हुआ है। तो कुल मिला के इसमें कोई भी डेप्थ वाली फील नहीं है, इसमें कोई भी ऐसा चीज़ नहीं यूज़ किया है जो आपको आपको बहुत ज़्यादा थोड़ा सा डेंस फील कराए। इसमें बहुत सॉफ्ट से क्लीन टाइप के नोट्स दिए हुए हैं, हल्के से आपको सिट्रसी टाइप के नोट्स आपको मिलते हैं, ग्रीन टाइप की खुशबू, हर्बल टाइप की खुशबू मिलती है। कुछ चीज़ें इसमें फ्ला, फ्लावर्स भी ऐड किए हुए हैं, जैसे जास्मिन का फ्लावर इसमें ऐड किया हुआ है जो आपको आराम से मालूम पड़ता है। तो मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि ये क्लोन करता है क्रोम के अज़ारों का, लेकिन आज मैं आपको कहना चाहूँगा कि मैंने जब कंपेयर किया साइड बाय साइड तो मुझे बहुत ज़्यादा सिमिलरिटीज़ नहीं लगी, 50% मुझे सिमिलर लगा, क्योंकि जो इसकी रोज़मेरी है, इसकी पिटिट ग्रीन है, इसका जो शुरुआती जो इसका टोन है वो आपको ज़रूर क्रोम अज़ारों की याद दिलाता है। लेकिन इसमें कुछ चीज़ें मिसिंग है, जो डेप्थ है वो मिसिंग है। कौन सी डेप्थ की मैं बात कर रहा हूँ? जो क्रोम अज़ारों में टोंका बीन का एक इफेक्ट दिया हुआ है, उसमें डेप्थ है, उसकी टोंका बीन की हल्की सी डेप्थ है, वो इसमें मिसिंग है। उसमें सैंडलवुड का, ओक मॉस का जो बेस है वो इसमें मिसिंग है। उसमें आपको कार्डेमम की हिंट भी देखने को मिलती है जो इसमें मिसिंग है, और साथ में एक रोज़ वुड का उसमें हिंट देखने को मिलता है जो उसको बहुत अच्छा इफेक्ट देता है, वो इसमें मिसिंग है। तो आप ये ये बिल्कुल मत सोचना कि अगर आप इसको लेते हैं, आप इस Fragrance को अगर लेते हैं intense Ocean को, तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। नहीं, अगर आपका बजट कम है, अगर आपका बजट दो तीन सौ रुपये है और आप अच्छा सा कुछ Fragrance चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इस पर जा सकते हैं। लेकिन अगर आपको क्रोम अज़ारो चाहिए तो क्रोम अज़ारो ही लेना पड़ेगा, उतना इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा। तीन चार साढ़े तीन हज़ार रुपये के लगभग आता है, तो उतना आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा जब जाके उसको आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं अच्छे से। बात करें अगर इसकी Performance के बारे में, तो इसकी जो Performance है तीन से चार घंटे अच्छी मिलती है, उसके बाद में ये क्लोथ्स पे रह जाता है, पूरे शाम तक रहता है, सुबह से शाम तक क्लोथ्स पे आपकी क्लोज टू स्किन पे रहता है। और हालांकि दोस्तों डियो जो है, Deodorant जो है, आप सभी को पता है ये कोई परफ्यूम्स नहीं है और बहुत ज़्यादा उम्मीदें इनसे नहीं कर सकते हैं। बस ये आपका जो बॉडी ऑर्डर है उसको रोक के रखता है, किसी को भी बैड एक्सपीरियंस नहीं होता है जब भी आपसे मिलता है। तो क्लोज इनकाउंटर्स अगर कहीं होते हैं, आपको गर्मियों में पसीने से बचाता है, शुरुआत के दो तीन घंटे चार घंटे तक इवन बहुत अच्छा फ्रेश फील कराता है, बहुत अच्छा आपको लगेगा। तो अगर शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में आप बहुत अच्छा फील चाहते हैं तो आप इसे परचेस कर सकते हैं।
और कैजुअल वेयर के लिए काफ़ी अच्छा है, आप ऑफिस में वेयर कर सकते हैं, दिन में कभी भी वेयर कर सकते हैं, हर ओकेशन में बहुत बढ़िया सूट करता है। लेकिन सबसे बेस्ट इसका जो ओकेशन है वो मैं समर को मानता हूँ, क्योंकि बहुत बढ़िया सी आपको फील देता है, ब्रीजी टाइप की, ओशन टाइप की ये फील देता है। तो दोस्तों यही था मेरा टेक Wild stone intense के Ocean के बारे में। मुझे उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा और मुझे नीचे कमेंट करके बताइए कि आप नेक्स्ट वीडियो कौन सा देखना चाहते हैं और क्या आप इसे लेना पसंद करेंगे, क्या आप इसे लेना चाहेंगे। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दे दूंगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, महकते रहिए। जय हिंद।